आज मैं आप लोग को बतलाऊँगा कि किसी भी स्त्री को हमेशा हमेशा के लिए आप अपने वश में कैसे कर सकते हैं। ये पावरफुल ये टोटका है जिससे कि किसी भी स्त्री को आप अपने वश में कर सकते हैं। बहुत सारे हमारे पास कमेंट करते हैं, फोन करते हैं, गुरुजी कोई ऐसा उपाय बतलाइए कि बिना कुछ किए मैं किसी भी स्त्री को अपने वश में कर लूं, जिसमें ज्यादा हमें कुछ करने की आवश्यकता नहीं होगी। तो उन सबों के लिए मैंने एक आसान सा वशीकरण टोटका लेकर आया हूं जो बहुत ही शक्तिशाली है। सबसे पहले आपको करना क्या है, दो लवंग लेना है और थोड़ी सी मात्रा में सिंदूर लेना है। उसके बाद में सादे कागज लेना है और सादे कागज का कुछ इस प्रकार से टोटका बनाना है। ध्यान दीजिएगा, जैसे कि हम यहाँ पे बना रहे हैं वैसे ही आपको बनाना है। इस प्रकार से बनाने के बाद में आपको ध्यान दीजिएगा, जैसे हम बना रहे हैं वैसे ही बनाना है। यहाँ पे इस तरह से बनाना है। यहाँ पे लिखेंगे ओम, यहाँ पे लिखेंगे कलीम, यहाँ पे लिखेंगे ओम, यहाँ पे लिखेंगे कलीम, यहाँ पे लिखेंगे ओम, यहाँ पे लिखेंगे कलीम, और यहाँ पे लड़का का नाम लिखेंगे। जैसे कि लड़का का नाम है यहाँ पे सोहन, तो यहाँ पे लिखेंगे सोहन। लड़की का नाम है यहाँ पे, यहाँ पे जैसे कि लिख देते हैं लड़की का नाम यहाँ पे रीता है, रीता लिख दे रहे हैं। उसके बाद में आपको करना क्या है, ध्यान दीजिएगा यहाँ पे कैसे है। आपको साइड में यहाँ पे स्वास्तिक का चिन्ह बनाना है, इधर भी स्वास्तिक का चिन्ह बनाना है, ऊपर भी स्वास्तिक का चिन्ह बनाना है, ठीक है, और नीचे भी स्वास्तिक का चिन्ह बनाना है। जैसे कि मैंने यहाँ पे बना दिया। उसके बाद में आपको करना क्या है कि दो लवंग लेना है और सिंदूर लेना है। इस पे बीच में रख देना है, एक लड़का के नाम पे रख देना है, एक लड़की के नाम पे लवंग रख देना है, और सिंदूर जो है इस प्रकार से छींट देना है इस पे, ठीक है। छींटने के बाद में आपको करना क्या है, एक मंत्र है, उस मंत्र का प्रयोग इस प्रकार से करना है। अपने हाथ में इसको रखने के बाद में मंत्र इस प्रकार से, ओम कामदेवाय नमः सर्वे मम वशीकरण स्वाहा। उसके बाद में इस मंत्र का 108 बार अपने मन में उच्चारण करना है। उसके बाद में आपको क्या करना है, इस कागज को मोड़ देना है। मोड़ने के बाद में इस प्रकार से आप जहां सोते हैं आप अपने तकिए के नीचे इसको रख करके सो जाइए। अगले दिन जिस भी स्त्री का इसमें नाम लिखे हैं वह स्त्री आपके प्यार में पागल हो जाएगी, खुद आपसे बात करेगी, खुद आपसे मिलने के लिए बेचैन हो जाएगी, किसी भी तरह से आपके पास फोन करेगी वो बेचैन हो जाएगी, किसी भी तरह से आपसे कांटेक्ट करेगी। यह प्यार में पागल कर देने वाला ये शक्तिशाली वशीकरण टोटका है। अगर आप मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल घंटी को दबा दीजिए ताकि हम जितने भी वीडियो बनाएंगे वो सबसे पहले आप ही के पास में जाएगा।